हेलो दौस्तों, वेल्कम बाइक दो एंजेल टेडिंग फ्रेंट आज में आप लोग के लिए और एक मेरा सिक्रिट बताना चाहता हूं और यह मेरा फ्रेंचाइसी में जो सिक्रिट प्रेंचाइसी में अभी के लिए लास्ट ट्रैटरीजी रहेगा जोस्तों मैं इसका बार आप लोग को दूसरा और स्राटेजी बताने चाहता हूं उसका पहले में बता देता हूं क्या क्या है next मेरा पास स्राटेजी है कि learn how to make money in the night और एक स्राटेजी है learn strategy to make money 24 पर 7 अगर Saturday और Sunday और Monday और night जो भी टाइम है कैसे पैसा बनाना वो आपको दिखा देता हूं उसका बाद एक वीडियो है compounding का उपर compounding 8th wonder of the world उसका बाद मेरा एक sincere effort है आप लोग को help करने के लिए वो वीडियो है learn how to escape the rat race and make money in trading जो लोग trading stock market में बहुत दुखसान कर रहा है बहुत loss कर रहा है वो लोग के लिए मेरा strategies मेरा secret बताने के लिए मेरे एक चोटा सा एक कोशिश है तो please stay tuned to my channel जो लोग मेरा वीडियो पहले बढ़ देख रहे हैं तो please subscribe में चैनल for all these videos तो आज का strategy है pair trading on zinc and hindustan zinc दोस्तों मैं अभी तक crude oil में क्या के relationship है कैसे trade करना है वो सब आप लोगो दिखा जाता है अभी मैं आपको zinc में कैसे करना है वो दिखा देता हूँ और वो भी very easy है कोई भी technical intricators का ज़रूत नहीं है कोई भी technical analysis का ज़रूत नहीं है calculations कुछ भी ज़रूत नहीं है जो भी first administrator है जो भी beginners है जो भी working professionals है सब लोग के लिए यह strategy बहुत easy है आसान है और आराम से follow कर सकते हैं ओके दोस्तों तो चलिए strategy क्या है वो एक बार दिखा देता है आप लोगो यह strategy में हमारा logic यह है कि हम MCX zinc को follow करेंगे मेरा previous दो strategies में हमने sequels में हमने crude को follow कर रहा था अभी हमने zinc को follow करेंगे अभी इसमें क्या करना है same सब strategies जैसा same thing है आप लोग को अलालम रखना है at 9.15 a.m. उसका बाद entry लेना है entry लेने के लिए हमको previous day MCX zinc का data देखना है अगर वो positive है या negative है अगर previous day positive है मतलब close is greater than open तो आज का दिन हिंदुस्थान zinc को buy करना है simple है कोई भी confusion नहीं है अगर yesterday MCX zinc positive था तो आज का दिन हमको इंदुस्थान zinc को buy करना है अगर yesterday MCX zinc negative था तो आज का दिन हमको हिंदुस्तान जिनको sell करना है इतना ही है दोस्तों simple है चुरे आप लोग को मालूम है मैं तो हमेशा back tested proof दिखा दें तो आप लोग को बिना कोई back test मैं आप लोग को बताता नहीं हूँ उससे पहले जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहा है तो प्लीज देखे यह मेरा चैनल है एंजल टेडिंग फ्रेंड इसमें मैंने बोट सारा strategies for working professionals अप्रोड किया हूँ अलड़ी इंग्लीश में भी है हिंदी में भी है इस और इक्विटीज ऐस वेल अश कमोडिटीज तो जो लोग पहली पर देख रहे है तो डोंट फर्गेट तो प्रेस थी सब्सक्राइब बटन और अलसो थी बेल बटन ओके तो वन्स यू प्रेस थी सब्सक्राइब बटन आप लोग को जो भी में वीडियोज अप्रोड करता हूँ उसका पूरा डीटेल्स आपको छुरद मिल जाएगा ओके दोस्तों चलिए मैं बाक टेस्टेट देटा दिखा देता आप लोग को मैंने 2013 तर टेस्ट करके देखा और बहुत अच्छा आया है तो अब ये 2017 लेटेस्ट होल एक्जम्पल दिखा देता आप लोग को मान लीजे 3rd Jan market open हुआ at 261.05 इदर देखे ये पूरा high open high low close ये पूरा NSE से डानवर किया हूँ मैंने दोस्तो NSE is the trusted source because NSE provides trading for us so don't go with other charts okay trust NSE India और आपका backtest के लिए भी NSE India का डेटा ही लीजे आप लोग को perfect data मिलेगा perfect analysis मिलेगा ठीके तो on 3rd Jan को 261 पे market open हुआ ये buy करना ये sell करना ये decide करना के लिए simple है हमको previous day 2nd Jan का zinc data देखना है okay मैंने इदर 01 डाला हूँ 0 का मतलब ये है कि negative है और 1 का मतलब है positive है okay so based on the backtest मैंने 01001 डाला है तो 2nd Jan को market 0 था इसका मतलब क्या है 3rd Jan हिंदुस्तान जिंको हम लोग को buy करना है sorry sell करना है okay negative था इसलिए sell करना है okay दोस्तों market open हो है 261 हमने sell किया वो उपर गया तिल 262 तक गया बाव में नीचे आ गया तिल 256.8 जो लोग full time trading कर रहे है जो लोग full time traders है chat का अनसर they can watch the charts और वो सब देखे आप लोगो अगर targets रहे तो ले सकता है but since यह strategy is working professionals के लिए है तो हमने end of the day closing price 260 पे ही order लेंगे okay close करेंगे so end of the day हमको close हुआ had 260.3 और profit मिला हमको 0.75 simple इतना ही है और एक example दिखा देतो दोस्तों चार तारिक को market open हुआ at 259.5 259.5 पे buy करना है यह तो sell करना है दिखाने के लिए हमको previous day 3rd तारिक 3rd जैन को zinc का data देखना है zinc was negative मतलब 0 था okay close was less than high sorry close was less than open इसके लिए हमको क्या करना है चार तारिक जब market open हुआ हम लोगो sell करना है हमने sell किया at 259.5 और market गया at closing हमको मिला at 252.5 और 7.4 profits मिला है चलिए दोस्तों ऐसे daily हमको करना है कोई confusion नहीं है बहुत simple है सिर्फ previous day का zinc data देख लिजे और आज का date buy करना है sell करना है या decide कीजे चलिए दोस्तों और एक questions आप लोग मेरे को पूछता है sir यह open price में आप कैसे purchase करेगा क्योंकि market price open price से बहुत फर्क करेगा दोस्तों दो चीज में बताना चाहता हूँ अगर market open हुआ at 261.05 okay 0.5 का buffer लीजिए अगर 0.5 ऊपर यह नीचे है तो कोई tension नहीं आप order ले लीजिए क्योंकि उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको और second thing यह है कि आप लोग को patience रखना है इधर देखें दोस्तों on third jan को हम लोग को short करना था at 261.05 मतलब हम लोग को sell करना है और बोध लोग processor 261 से sell ने कर सकते है अल्यड़ी market नीचे गया होगा 259 पहुँचा होगा 260 पहुँचा होगा ओके दोस्तों देखें market टेच हुआ at 262.15 मतलब 261 से पहले उपर गया है अगर नीचे गया तो भी उपर आके फिल से नीचे गया तिल 256 इसका मतलब यह है कि अगर हमने open price पे stop loss limit रखेगा तो पक्का यह open price मिल जाएगा हमको हमने very clear ओके तो market 261 पे open हुआ till 262 तक गया उपर उसका मतलब क्या है फिर से आपस आया है तो हमने open price जरूर दूसरा बार पेच हुआ है अपने चाहिए तो charts भी चेक करके देगे दोस्तों हमने open price और एक बार टेच करेगा ही करेगा 90% of the time टेच करेगा ही करेगा तो आप लोग को क्या करना है सिर्फ stop loss limit entry place करके छोड़ देना है अगर trigger होगा तो उसके trade करेगा अगर trigger नहीं होगा तो छोड़ देने का ओके दोस्तों आप लोग को मैंने दिखा दिया कैसे करना है अभी देखेंगे profits कितना है amount कितना है तो इसर देखें मैंने सिर्फ 3200 से multiply किया 0.75 का profit मिलेगा तो आमको मिलेगा 2400 rupees okay so same way continue 7.4 points मिला है तो आम लोग को मिलेगा 23,680 so दोस्तों daily same इतना ही किया मैंने just multiply 3200 a clock से जो भी points से वो multiply किया अभी देखेंगे total amount कितना मिला है okay यह मैने example के लिया हूँ अगर आप लोग का money management अलग है अब money management का बारे में already मैंने एक video upload किया हूँ golden rule of money management जरूर इसको एक पर देखें stop loss कितना रखना है targets तो मैं रखता हूँ रखता नहीं हूँ आप लोग को मालूम है जो लोग target रखना चाहता है वो भी रख सकता है कोई issue नहीं है अगर 1 lakh से हम चालो करेंगे यह strategy डेली यह strategy follow करना है दोस्तों चली देखेंगे end of the year भी नहीं है latest है 3 lakh 20 मतलब almost 300% multiply हुआ money और यह data है latest data that is last week का data है 23rd August तक मैंने लिया हूँ ओके दोस्तों आप लोग को मालूम है अगर 23rd August 24th August तक data है जिसमें हम लोग को already 1 lakh investment 300% returns मिला है और वो भी कोई compounding नहीं है देखें दोस्तों मैं compounding कियाने अभी तक अभी भी एक lot से ही कर रहा हूँ compounding का मतलब आप लोग को मालूम है अगर अपकल initial capital double हो रहा है तो lot size भी double करना है मान लिजे एक lot से एक lot आप लोग में purchase किया तो अगर 2 lakh होने से आप लोग को 2 lot करना है ऐसे करेगो तो यह देखें दोस्तों 300% जो इतर मिला है आप लोग को वो रहेगा minimum 800-800% रहेगा और यह भी सिर्फ half of the year हुआ है आउगस्ट में अभी भी time बहुत है डिसमबर तक चलिए 2016 का भी data दिखा देता हूँ 2016 में भी data performance is very good मैंने पूरा backtest करके analysis करके देखा हूँ 2016 में भी 1 lakh का example देखें आप लोग को दिखा देता हूँ कितना तक potential है मेरा strategy बिना कोई technical indicators amount almost 4 lakh touch किया है और यह भी कोई compounding नहीं है एक लाग से चलू किया और 400% return आया है देखिया इधर भी 3200 से ही में multiply किया उसका मतलब क्या है एक ही lot से में आपको example किया अगर compounding कर रहा है तो आप लोग को पक्का amount 1000% return आयागा in excel तो practically आप मान लीज़े आप 0.5 का buffer रख रहा है तो भी आप लोग को 500% का return आ जाएगा ओके दोस्तों तो simple strategy इतना ही है ओके stop loss आप लोग ने में बता दिया प्लीस यह तो homework है आप लोग कूद करना है पूद करके अगर कोई doubt है तो मेरे को always whatsapp कीजिए बोद लोग already whatsapp करके मेरे को discuss कर रहा है बोद लोग में सब लोग को बता दिया है ओके so if you want to know the stop loss you can do it yourself मेरा previous वीडियो golden block money management एक पर देख लिए आपको पूरा मालूम हो जाएगा उसका बाद आपको एक position में आ जाएगा कि कैसा करना है stop loss के इतना कितना का amount से trading करना है equity में करना है नहीं तो features में करना है दोस्तों यह equities में भी perform होता है features में भी perform हो जाता है तो जिसका पास पैस है नहीं है सिर्फ 5,000 है 10,000 है वो लोग भी trade करते हैं को issue नहीं है जिंक का data देख लिए जिंक का data देखे आप लोगो trade place और targets आप लोगो मालो में मैं तो targets place करता नहीं हूँ मैं तो working professional हूँ कुद working professional हूँ इसके लिए में end of the day जो profit मेरो मिलेगा जो कुद वह लेता हूँ keep alarm at 9.15 and log into your trading terminal उसका बाद trade place कर लिजे उसका बाद trading terminal बन करके आपका जो भी काम है अगर काम करता है तो काम करते है ओके दोस्तों so thank you once again जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे तो प्लीज सब्सक्राइब दीम चैनल angel trading friend for more back-tested and successful strategies don't forget it is all back-tested and successful strategies for working professionals and also for newcomers or beginners in stock market अगर मेरा back-tested file चाहे तो प्लीज मेरको whatsapp कीजिए 8095-876525 8095-876525 ओके दोस्तों data बहुत easy है analysis बहुत easy है strategy भी बहुत easy है मेरा strategy सब open ही है अब लोग चाहे तो excel फाइल लेके एक बार कुद चेक कर सकते हैं ने तो आप लोग कुद download करना तो download करके देखीजिए ओके दोस्तों thank you thank you once again